नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Indian Revolutionary Farmer पर। आज की वीडियो में हम गाय भैंस के गर्भपात के बारे में जानकारी देंगे। कुछ पशुओं का गर्भपात होता है गर्मी के कारण, उनको हमने कुछ गर्म खिला दिया, उसके कारण गर्भपात हो गया। कुछ पशुओं का गर्भपात होता है कि किसी जानवर ने उसको टक्कर मार दी या फिर पशु कहीं ऊंचे नीचे में उसको पैर आ गया या उसको चोट लग गई या पशु ज़्यादा खेल रहा था, ज़्यादा भाग रहा था, गिर गया, दो भैंस की लड़ाई आपस में हो गई या फिर पशु कहीं उलझ गया था या फिर पशु को आप सींग वगैरह काट रहे थे और पशु गिर गया, उस समय पर पशु को चोट लग गई। यानी कि कहने का मतलब ये है कि गाय भैंस का गर्भपात दो ही कारणों से होता है, या तो पशु को आपने कुछ ज़्यादा गर्म खिला दिया जिसके कारण गर्मी बन गई और पशु के बच्चा abortion हो गया, या फिर पशु को चोट लग गई। तीसरा जो प्रमुख कारण होता है वो ये होता है कि गाय भैंस की यूट्रस में कोई बीमारी होती है, उस यूट्रस की बीमारी के कारण। यूट्रस की बीमारी दो तरह की होती है, एक तो ये होती है कि पशु के अंदर अब की बार इन्फेक्शन हो गया, इन्फेक्शन के कारण गाय भैंस ने बच्चे को गिरा दिया। दूसरी बीमारी ये होती है यूट्रस की कि कई बार पशुओं को ब्रूसलेसिस जैसी शिकायत हो जाती है। दोस्तों ब्रूसलेसिस में ये होता है कि पशु कभी भी माँ नहीं बनती दोबारा, कोई भी गाय भैंस दोबारा बच्चे को जन्म नहीं दे सकती, उसकी बच्चादानी पूरी तरीके से डैमेज होने की कगार पर आ जाती है। लेकिन कई पशुओं में देखा गया है कि गाय भैंस लगातार दो से तीन बार बच्चे को abortion करेगी और फिर बच्चे को डिलीवरी देगी, यानी कि वो डिलीवरी तो करेगी लेकिन दो तीन बार बच्चे को abortion करने के बाद बच्चे को जन्म देगी। यानी कि बार बार गर्भपात की समस्या आती है किसी भैंस की, बेशक कड़ाके की ठंड हो, कड़ाके की गर्मी हो या फिर भरपूर बारिश हो रही हो, आपने कुछ भी पशु के साथ गलत नहीं होने दिया, ना उसको चोट लगने दिया, ना आपने उसको आप कुछ गलत खिलाया, ना कोई गलत इंजेक्शन लगाया, लेकिन फिर भी कड़कती ठंड में भी आपका पशु abortion कर गया, तो उसके पीछे सीधा सीधा रीजन जाता है कि भैंस को बार बार abortion करने की शिकायत है। उस बीमारी में क्या होता है, पशु हमारा दो से तीन बार लगातार abortion करेगा और फिर जाकर कहीं ना कहीं वह डिलीवरी करेगा। अगर आप पशु की सावधानी रखेंगे तो, अगर सावधानी नहीं रखेंगे तो वो फिर से abortion कर सकता है। तो हमारे पास किसान मित्रों का सवाल आ रहा था कि ऐसे में पशुओं का क्या किया जाए। दोस्तों अगर आप अपने पशु को रखना चाहते हैं तो, तो आप उसकी लगातार लगातार उस पर मेहनत करें। अगर नहीं रखना चाहते हैं तो आप बेच दें, दो ही ऑप्शन हमारे पास होते हैं। अगर आप रखना चाहते हैं तो उन पशुपालकों के लिए हम आपको कुछ बता सकते हैं। मान लीजिए आपकी भैंस ने पिछली बार बच्चे को गर्भपात कर दिया और अब की बार भी आपको पता है कि ये पाँचवें महीने में या फिर सातवें महीने में या फिर नौवें महीने में गर्भपात करती है, तो आप हर महीने गर्भधारण के हर महीने उसको ठंडा टीका लगाएं, जिसको पीडी या प्रोजेस्ट्रॉन का इंजेक्शन बोला जाता है, जो साढ़े सात सौ एम जी की पावर में आता है और तीन एम एल का यानी कि तीन बूंद का वो टीका होता है। वो प्रोजेस्ट्रॉन का ठंडा टीका आपको हर महीने अपनी गाय भैंस को गर्भधारण के बाद लगाना है। उसने आज एक तारीख को गर्भधारण किया है तो अगली एक तारीख को आपको वो टीका लगाना है, फिर अगली एक तारीख को टीका लगाना है। अब आपको ये पता है कि आपकी भैंस जैसे ही चार महीने की गर्भवती हो जाएगी वो बच्चे को गिराएगी, आपको पता है क्योंकि पिछली बार भी उसने ऐसा ही किया था या उससे पिछली बार भी उसने ऐसा ही किया था, आपको उसकी हिस्ट्री मालूम है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, जैसे ही ये लगे कि आपको डिलीवरी के बाद जो गर्भपात का समय है वो पंद्रह दिन के बाद आने वाला है, यानी कि पंद्रह दिन के बाद भैंस का वो टाइम आएगा जब भैंस abortion करेगी। तो आपको उन पंद्रह दिनों में बहुत ज़्यादा सावधानी रखनी है। जैसे ही आप पशु को किसी भी तरह का डिस्चार्ज देते हुए देखते हैं, आपने देखा कि रात को भैंस को डिस्चार्ज आया था, तो रात को ही आपको ठंडा टीका पशु को लगा कर आना है। जी हाँ दोस्तों, ये बड़ी सावधानी रखने वाली बात है। आपने रात को पशु को ठंडा टीका लगा देना है। अगर सुबह दिया है डिस्चार्ज उसने तो सुबह ठंडा टीका आप उसको लगा दें। आपने टीका लगा दिया, उसके बाद आप वेट कर सकते हैं। अगर आपका जानवर शरीफ है, परेशान नहीं करता है, तो आप उसको आटा पिला सकते हैं। गेहूं का आटा पानी में मिक्स करके उसको पिला सकते हैं। आप उसको देसी घी दे सकते हैं। जो खांड होती है, जो गन्ने से तैयार होती है, वो खांड आप पानी में मिला करके अपने पशु को पिला सकते हैं। ये देसी नुस्खे आप उसके ऊपर ट्राई कर सकते हैं, घी दे सकते हैं, साथ में ठंडा टीका आपको ज़रूर ही ज़रूर लगाना है। इसके बाद आपने देखा कि आपकी भैंस तीन चार पाँच दिन के लिए किसी तरह का डिस्चार्ज नहीं दे रही है, तो आपको जिस दिन आपने टीका लगाया था उसके एक हफ्ते बाद दोबारा से वो टीका लगा देना है। और दोबारा से एक हफ्ते बाद वो टीका लगा देने के बाद आपको ध्यान रखना है, डेली प्रतिदिन उस पशु का ध्यान रखना है। abortion करने वाले दिन से 10 दिन पहले और 10 दिन बाद, यानी कि ये 15-20 दिन का जो समय है, इसमें आपको पशु का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। जैसे ही वो किसी तरह का अलग डिस्चार्ज दे, आपको ठंडा टीका उसको लगा देना है। इस बात का ध्यान रखें कि कभी भी तीन या चार दिन से पहले दोबारा पशु को ठंडा टीका ना लगाएं। बार बार ठंडा टीका पशु को नहीं लगाना है, वरना टीका भी पशु के ऊपर काम करना बंद कर देगा। टीका मतलब इंजेक्शन। इस चीज़ का हमें बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि हमें पशु को बार बार टीका नहीं लगाना है।